खबर रीवा से है, जहां कलेक्ट्रेट कार्यालय में प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के द्वारा कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा गया, जिसमें बताया गया कि फीस प्रतिपूर्ति वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस में आर टी ई प्रपोजल की अंतिम तिथि पंद्रह मई दो हज़ार बाईस तक कर दी गई है। वर्तमान में बच्चों की उपस्थिति लगभग सभी स्कूलों में दस से पंद्रह फीसदी ही है और बच्चों की जानकारी ऑनलाइन करने में भी कई तकनीकी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। बच्चों का आधार सत्यापन काम भी पंद्रह दिनों से बंद पड़ा है, जिस कारण फीस प्रतिपूर्ति का प्रपोजल नहीं बन पा रहा है और इस प्रक्रिया को पूरा करने में लगभग जून महीने तक का समय लग जाएगा। इस कारण शासन को भुगतान करने की प्रक्रिया में भी अगस्त माह तक का समय लग जाएगा। आइए सुनाते हैं ज्ञापन सौंपने वालों ने क्या कहा है।
डी पी सी जिला रीवा को आयुक्त राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल के नाम से ज्ञापन देने आए हैं। वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस की फीस प्रतिपूर्ति का प्रपोजल बनाने का काम चल रहा है। पंद्रह दिन से पोर्टल बंद है, आधार सत्यापन नहीं हो रहा है। अभी सोलह तारीख लास्ट डेट थी तो डेट बढ़ा करके पंद्रह मई कर दिए हैं। लगभग स्कूलें बंद होने के कगार पर हैं, बच्चों का स्कूल आना बंद है। अगर आधार सत्यापन का कार्य मई एवं जून में होगा तो बच्चे कहाँ से प्राप्त मिलेंगे? जब बच्चे स्कूल ही नहीं आएंगे तो आधार सत्यापन कैसे होगा? हमने आयुक्त महोदय से संपर्क किया तो बताया गया कि हम एक अलग पोर्टल बना रहे हैं भुगतान के लिए, शायद मई वही तक बन जाएगा। जब मई तक बनेगा तो बच्चों के आधार सत्यापन का कार्य जुलाई अगस्त तक पूरा होगा और फीस प्रतिपूर्ति का भुगतान लगभग दो महीने बाद और होगा। तो आज हम लोग इस बात का ज्ञापन देने आए हैं कि ठीक है, आप अपना कार्य करते रहो, मुझे वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस का अस्सी प्रतिशत भुगतान एडवांस के रूप में दे दो और आप अपना कार्य करते रहो, जब चाहेंगे तब हम सत्यापन करवा देंगे।
क्या नाम है आपका?
आर के शर्मा, अध्यक्ष प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन, जिला रीवा, मध्य प्रदेश।